नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। और mahila paryavekshak परीक्षा 2023 की तैयारी करने वाले आप सभी अभ्यर्थियों को हमारी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज जो है हम लोग प्रैक्टिस सेट 2 देखेंगे और ये जो प्रैक्टिस सेट सेकेंड है ये है आपका सामान्य हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा का। इसका प्रैक्टिस सेट 1 जारी हो चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो सॉल्व जरूर कर लीजिएगा। इसके लिए मैं अलग से playlist बना दी हूँ वीडियो का, mahila paryavekshak परीक्षा 2021 करके, उसमें सारे 2023 का जितना भी आपके प्रैक्टिस सेट डला है, मैथ से डला है, वो सारे क्वेश्चन आपको, सारे प्रैक्टिस सेट, सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, तो उसे जाकर के आप सॉल्व जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इसके बाद जो है हमारा करेंट अफेयर्स आएगा, सीजी करेंट अफेयर्स, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। अगर आप नहीं देखें तो उसे आप जरूर देख लीजिएगा। और, अ, महिला परीक्षक परीक्षा की जो तैयारी कर रहे हैं सीजी महिला परीक्षक का, वो जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ी भाषा से प्रैक्टिस करेंगे और आप क्वेश्चन जरूर टिक करेंगे। जैसे मैं यहाँ क्वेश्चन का ऑप्शन बताऊंगा आप टिक जरूर करिएगा और टिक करके यहाँ पर अपने तैयारी को जरूर परखें। यहाँ देखिए, जैसन बोइबे वैसन काटबे। तो देखिए, जैसन बोइबे वैसन काटबे में कौन सा सर्वनाम है? अनिश्चयवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम। तो देखिए, जैसन बोइबे एक वाक्य का दूसरे वाक्य के साथ संबंध दिख रहा है, तो ये जो है संबंधवाचक सर्वनाम होगा। दो भिन्न बातों या वस्तुओं अथवा व्यक्तियों का पारस्परिक जो संबंध होता है उसको जब स्पष्ट करता है तो उसे हम संबंधवाचक सर्वनाम के नाम से जानते हैं। तो ये याद रखिएगा दोस्तों, क्योंकि इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओरी के छांव का सही अर्थ होगा। चलिए आंसर करिए आप लोग, जैसे मैं क्वेश्चन करता हूँ आंसर देख के तुरंत टिक किया करें। अभागे को सहारा मिलना, क्षणिक सुख, भाग्यशाली होना, बहुत दिनों बाद दिखाई देना। यहाँ पर देखिए, ओरी के छांव का मतलब यह है दोस्तों कि ओरी का छांव आने के बाद तुरंत समाप्त हो जाता है, जैसे धूप निकलता है खत्म हो जाता है, आ, धूप जैसे बढ़ता है तो खत्म हो जाता है। कहने का मतलब है कि क्षणिक सुख को इंगित करता है। तो यहाँ बी यहाँ करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भयंगी आंख वाली के लिए सही शब्द होगा। तो देखिए, भयंगी आंख वाली के लिए सही शब्द क्या होगा? कंटू, कुटहा, कंटेटरा, कपिला। तो देखिए, ये ऑप्शन बहुत दिक्कत होता है। इस तरह से जब ऑप्शन होता है, क्वेश्चन पढ़ने से यहाँ हमें सरल लगता है, लेकिन ऑप्शन को जब परीक्षा में लेना होता है, 3 घंटा का जो रिस्क समय होता है वो बहुत ही हमारे पास लिमिट होता है। तो इसलिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए कहते हैं जितना प्रैक्टिस हो सके ज़रूर करें आप। तो यहाँ देखिए, भयंगी आँख वाली मतलब कंटेटरा होता है। क्या होता है? कंटेटरा। यहाँ सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अजार है। तो अजार एक औजार है। देखिए यहीं पे कंफ्यूजन होता है, अजार एक औजार है करके बहुत सारा आंसर ले लेते हैं। नेक्स्ट है खट्टा प्रजाति का फल, दम घुटना, तीव्र ज्वर। तो ये चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? तीव्र ज्वर। क्या होगा? तीव्र ज्वर को अजार के नाम से जानते हैं छत्तीसगढ़ी भाषा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पंजा को छत्तीसगढ़ी में कहते हैं। पंजा को देखिए ऑप्शन बड़ा खतरा होता है, तब दिक्कत होता है आंसर लेने में। थपरा, थपोल, हाथ, थप्पड़। देखिए थपोल भी कह रहा है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा हाथ भी कह रहा है और थपरा भी कह रहा है और थप्पड़ भी कह रहा है। तो यहाँ छत्तीस पंजा को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? यहाँ जो है थपोल कहते हैं। बी यहाँ करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, फसल काटने के बाद खेत में शेष बचे ठूट के लिए छत्तीसगढ़ी शब्द होगा पैरा, ठूट, नराई, नरेटी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे कौन सा आंसर होगा करेक्ट? यहाँ पर, यहाँ पर नराई कहते हैं। जो फसल काटने के बाद जो खेतों में इस तरह से जो नराई बच जाता है, इसके लिए ठूट शब्द का, सॉरी नराई शब्द का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, छिपकली को छत्तीसगढ़ी में किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए टेटका, मेचका, घिरिया, नपल्ली। तो छिपकली को जो है छत्तीसगढ़ी में किसमें? छत्तीसगढ़ी में नपल्ली के नाम से जाना जाता है। डी यहाँ करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैजा के लिए प्रयुक्त छत्तीसगढ़ी सांकेतिक शब्द कौन सा होगा? हैजा, धूकी, दुंगिया, पेचिस। तो यहाँ देखिए हैजा यहाँ कंफ्यूजन क्रिएट करता है। यहाँ हैजा के लिए धूकी सही शब्द होगा छत्तीसगढ़ी में, लेकिन यहाँ पेचिस भी दिया है, यहाँ हैजा भी दिया है, तो क्या बोलते हैं? हैजा एक्चुअल में ज़्यादा प्रयोग करते हैं जो चलन में भाषा होता है। तो यहाँ पर हम ऑप्शन टिक करने में बड़ा कंफ्यूज होते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। क्या कहते हैं? धोखी कहते हैं। क्या कहते हैं? धोखी छत्तीसगढ़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक थाली में दो ठन अंडा, एक गरम एक ठंडा, इसके लिए प्रयोग किया जाता है। चंदा, सूरज, ए और बी दोनों। तो देखिए ये क्वेश्चन पूछा भी गया है पिछले एग्जाम में। तो एक ठन थाली में दो ठन अंडा, एक गरम एक ठंडा, मतलब चंदा के लिए भी प्रयोग किया जाता है और सूरज के लिए। तो यहाँ करेक्ट आंसर होगा ए और बी दोनों। क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक हड़िया जेमा दो रंग के पानी, एक हड़िया जेमा दो रंग के पानी लोकोक्ति का सही अर्थ होगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा, देखिए दोस्तों, अंडा, फुटू, बतरा, नरियर। तो देखिए नरियर भी दिया है यहाँ पे, यहाँ नरियर भी दिया है, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। एक हड़िया जेमा दो रंग के पानी, अंडा में एक सफ़ेद पानी, एक पीला पीला जो दिखता है, इसी को इंगित कर रहा है अंडा। तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अब देखिए दोस्तों, हिंदी लगता सरल है लेकिन ऑप्शन देखने के बाद बड़ा कठिन हो जाता है, तो इसे जरूर अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा आप। यहाँ देखिए, चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पर, यहाँ जो है दोस्तों आपका हो जाएगा शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अतिथि, अतिथि, अभिनेता, अभिमान। तो देखिए अभिनेता में छोटी भी रहेगा, अभिमान में भी छोटी भी रहेगा, अतिथि ये बड़ी थी नहीं रहेगा, छोटी रहेगा। तो यहाँ करेक्ट जो आंसर आएगा ये बी हो जाएगा करेक्ट आंसर अतिथि। अतिथि को कैसे लिखते हैं? अतिथि। तो ऐसे करिएगा, आप लिख करके देखेंगे तो और ज़्यादा बेटर होगा थोड़ा सा, वहाँ आप शुद्ध शब्द का चयन कर सकते हैं। यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द युग्म शुद्ध है। देखिए यहाँ पढ़ने से सरल लगता है, लेकिन जब ऑप्शन देखते हैं तब कंफ्यूज हो जाते हैं। यहीं पे आप अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा, ध्यान से करिएगा। पति पत्नी, पति पत्नी, पति पत्नी, पति पत्नी। तो देखिए ये चारों ऑप्शन हमको सही लगते हैं। तो यहाँ हम कैसे करें, यहाँ पे देखिए दोस्तों पति पत्नी, पति लिख लेंगे और पत्नी का शुद्ध जो होता है ये इस तरह से होता है। तो यहाँ करेक्ट जो आंसर होगा ये सी होगा। बारह का कौन सा आंसर होगा, सिर्फ पति पत्नी ऐसे लिखते हैं, न में बड़ी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुहार में कौन सा प्रत्यय होगा? तो देखिए लुहार में हार प्रत्यय, र प्रत्यय, आर प्रत्यय और हर प्रत्यय। तो देखिए ये जो तीन ऑप्शन दिख रहे हैं इसमें से आंसर आपको लेना है सही सही। तो यहाँ जो होगा आर प्रत्यय होगा। देखिए हार भी लिखा रहता है तो लु धन हार ऐसे करके हम गलत आंसर ले लेते हैं, ऐसा नहीं होगा। लुहार में आर प्रत्यय होगा तो यहाँ सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मिलावट का सही प्रत्यय होगा। मिलावट में देखिए, मिलावट में आवट, वट, लावट, अट। देखिए मिलावट अट भी आ रहा है तो बड़ा कंफ्यूज क्रिएट करता है ऐसा ऑप्शन। तो यहाँ देखिए सही जो आंसर होगा आवट होगा। क्या होगा? आवट। ए यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, जो मरने के इच्छुक हो, मुमूर्षु, मुमुक्षा, बुभुक्षु, दुर्वा। तो देखिए जो मरने के इच्छुक हो उसे मुमूर्षु कहते हैं। क्या कहते हैं? मुमूर्षु कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसका निवारण न किया जा सके। तो देखिए जिसका निवारण न किया जा सके वो क्या है? तो यहाँ ऑप्शन देखिए अपरिहार्य, अनिवार्य, दुर्निवार्य, दुर्वा। तो जिसका निवारण न किया जा सके वो अनिवार्य है। क्या है? अनिवार्य है। तो बी यहाँ क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बादल का पर्यायवाची कौन सा हो नहीं है कह रहा है। ध्यान रखिएगा आंसर अच्छे से, क्वेश्चन अच्छे से पढ़िएगा। कभी है करके हम ले लेते हैं, नहीं है कह रहे हैं। जलद, अब देखिए नहीं है तो है वाले को छांटना पड़ेगा, कौन कौन सा है। तो यहाँ देखिए जलद, वारिद, पयोधर, ये सब बादल के पर्यायवाची हैं। तड़ाग जो है ये तालाब के पर्यायवाची हैं। तो यहाँ जो नहीं होगा ये आ जाएगा आंसर दोस्तों आपका तड़ाग, डी, ये बादल का पर्यायवाची नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यथार्थ का विलोम है। तो यथार्थ का विलोम क्या होगा? देखिए कृत्रिम, आदर्श, अनुचित, उचित। तो सही जो होगा यथार्थ का आदर्श होगा, यहाँ बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाश्चात्य का विपरीतार्थी शब्द क्या होगा? तो पाश्चात्य का जो विपरीतार्थी शब्द है ये क्या होगा? पौर्वात्य, पूर्वात्य, पौरात्र, पूर्वात्य। तो देखिए पूर्वात्य, तो आंसर क्या आएगा? यहाँ देखिए पाश्चात्य क्या होता है? पौर्वात्य होता है। क्या होता है? पौर्वात्य। तो ये ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। एक अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है।
क्योंकि कमेंट जब करते हैं तो आप कभी नहीं भूलते, लिख देते हैं किसी चीज़ को तो हम भूलते नहीं हैं, आदत डालनी चाहिए लिखने की। जंगल में लगी हुई आग वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द होगा। तो जंगल में जो लगी आग है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है बहुत बार एग्जाम में। तो इसके लिए क्या शब्द का प्रयोग करते हैं, क्या वाक्यांश, कौन सा शब्द सार्थक होगा? तो ये चार ऑप्शन है, दावानल, अनिल, हुताशन, कोई नहीं। तो ये चारों में जो आंसर है आप केवल ए नहीं लिखेंगे, आंसर लिख के ए लिख के पूरा आंसर लिखेंगे कमेंट सेक्शन में, जो भी आएगा, ये जो भी आंसर होगा उस आंसर को आप लिखेंगे पूरा। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। इसके बाद सीजी करेंट अफेयर्स, राष्ट्रीय करेंट अफेयर्स जरूर जल्दी से आएगा आपका। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही था दोस्तों, तैयारी अपना जारी रखिए। जय हिंद, जय भारत।